तो सर ये बताईए कि CGPAC examination की तेयारी कब स्टार्ट करनी चाहिए CGPAC exam की तेयारी जैसे किसी को अगर इस फिल्ड में आना है State Service में तो उसको लगता है कि मेरे को आगे फिल्ड में जाना अगर वो College में है वो देख रहा है कि इस फिल्ड में मेरे को भी जाना है लगता है कि मैं भी officer बनता तो उसको पहले तो graduation कर लेनी चाहिए graduation के दावरान उसको यह सब जो interviews है और यूटूबस है उसमें जो क्या syllabus है कैसे उसका exam होता है और क्या-क्या इसने पढ़ना पड़ता है उसको बारे में वो देखते रहे शुरू से ही ताकि उसको बाद में जब जब उसका graduation हो उसको तकलिप ना हो कि खोजना मत पढ़े कि क्या syllabus है कैसे पढ़ना है कितने steps होते हैं प्रिलिम्स मेंस और अगर पढ़ना चाहता है तो वह मैस कर सकता है इससे क्या माइंड भी आपका स्ट्रॉंग होगा मैस रिजनिंग और जो अपना 36 गड़का है जैसे कि कि किसी को पढ़ना ही है तो अपना कॉलेज के द्वारान पढ़ सकता है मुहावरे लोगोपती ट्राइब सकता है क्योंक आप अपियर दीजिए ताकि आपको पूरा हर चीज़ें क्लियर रहे तो आपको तकलिक नहीं होगी ऐसी होने चाहिए त्यारी थैंकिस्वाट सब्सक्राइब